akb. अगर आप Class 10 या 12 में हैं और बोर्ड परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो मैं समझ सकता हूं कि आप किन भावनाओं से गुजर रहे हैं। ये परीक्षाएं आपके लिए एक बड़ी चुनौती हो सकती हैं, लेकिन चिंता मत कीजिए, मैं आपके साथ हूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बोर्ड परीक्षा की तैयारी कैसे करें और कुछ Motivational Tips शेयर करेंगे जो आपको शांत, केंद्रित और सफलता के लिए तैयार रखेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करना न भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। वन, सकारात्मक सोच के साथ शुरुआत करें। सबसे पहले ये याद रखें कि आप ये कर सकते हैं। बोर्ड परीक्षा में सफलता के लिए सबसे जरूरी है एक सकारात्मक मानसिकता। हर दिन खुद को याद दिलाएं कि आप सफल होने की क्षमता रखते हैं। हो सकता है कि यह सफर कठिन लगे, लेकिन यकीन मानिए आपकी मेहनत रंग लाएगी। जब आप पॉजिटिव सोचते हैं तो पढ़ाई का तनाव कम होता है और आपकी मेहनत का प्रभाव बढ़ता है। इसके साथ ही हर दिन खुद से कहें कि यह प्रयास आपके भविष्य के लिए है। यह सोचने का तरीका आपके पूरे दृष्टिकोण को बदल सकता है और हर चुनौती को आपके लिए एक अवसर बना सकता है। दो, एक व्यावहारिक स्टडी प्लान बनाएं। अब बात करते हैं योजना बनाने की। एक अच्छा स्टडी प्लान आपके लिए सफलता का रोडमैप है। यह आपको केंद्रित रखता है और यह सुनिश्चित करता है कि आप हर टॉपिक कवर कर रहे हैं। अपने सिलेबस को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटें और एक बार में एक विषय पर ध्यान दें। बहुत सारी चीजें एक साथ करने की कोशिश न करें, इससे आप थक सकते हैं। साथ ही वास्तविक बने। ब्रेक्स का भी समय रखें, रिवीजन का भी समय रखें और थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी भी रखें ताकि आप जरूरत पड़ने पर इसे एडजस्ट कर सकें। याद रखें, यह आपके पढ़ाई के समय की लंबाई नहीं है, बल्कि पढ़ाई का सही तरीका मायने रखता है। जब आप इस योजना का पालन करेंगे तो आपके आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी होगी। इसीलिए इस प्रक्रिया पर भरोसा रखें और हर दिन इसका पालन करें। तीन, कमजोर क्षेत्रों पर ध्यान दें। हर किसी के पास कुछ मजबूत और कुछ कमजोर क्षेत्र होते हैं। सफलता का राज है कि हम अपने कमजोर हिस्सों पर ध्यान दें बिना निराश हुए। अपने उन टॉपिक्स की सूची बनाएं जिन्हें आप कठिन पाते हैं और उन पर अधिक समय दें। इन टॉपिक्स से डरे नहीं, बल्कि उन्हें अपने विकास के अवसर के रूप में देखें। याद रखें, कुछ चीजें समझने में ज्यादा समय लग सकती हैं, लेकिन आपके धैर्य में ही आपकी जीत छुपी है। चार, रिवीजन है बेहद जरूरी।
रिवीजन तैयारी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। सिर्फ एक बार पढ़ लेना काफी नहीं है, इसे कई बार पढ़ना जरूरी है ताकि यह आपकी याददाश्त में बना रहे। एक रिवीजन शेड्यूल बनाएं और इसका पालन करें। महत्वपूर्ण पॉइंट्स को फिर से लिखें, कॉमन सवालों का जवाब दें और किसी भी मुश्किल सवाल पर फिर से काम करें। जितना अधिक आप रिवाइज करेंगे, उतना ही आत्मविश्वास आपको महसूस होगा। पांच, मॉक टेस्ट और पुराने पेपर हल करें। तैयारी के सबसे अच्छे तरीकों में से एक है मॉक टेस्ट और पुराने सालों के पेपर हल करना। इससे आपको परीक्षा का पैटर्न समझने में मदद मिलती है और आप परीक्षा के दौरान समय कैसे प्रबंधित करें यह भी सीखते हैं। इसे बिना किसी रुकावट के परीक्षा की तरह हल करें ताकि आपको असली परीक्षा के लिए अभ्यास मिल सके। इसके बाद अपने उत्तरों की समीक्षा करें और सुधार के लिए काम करें। सिक्स, समय का सही उपयोग करें। परीक्षा के दौरान समय प्रबंधन एक बड़ा फैक्टर होता है। जब आप अभ्यास करते हैं तो हर सेक्शन के लिए समय सीमा सेट करें ताकि आप अपनी गति को समझ सकें। परीक्षा में किसी एक सवाल पर बहुत ज्यादा समय न बिताएं, बल्कि आगे बढ़ें और समय बचने पर वापस आएं। समय का सही प्रबंधन ही आपके सारे सवालों को हल करने और अच्छे अंक लाने में मदद कर सकता है। सात, अपनी सेहत का ध्यान रखें। अच्छी सेहत ही आपकी पढ़ाई का आधार है। सही खान पान, पर्याप्त पानी और सात आठ घंटे की नींद बेहद जरूरी है। हल्का व्यायाम करें, भले ही वह दस मिनट की सैर ही क्यों ना हो। परीक्षा महत्वपूर्ण है, लेकिन आपका स्वास्थ्य भी, इसलिए खुद का ध्यान रखें। आठ, प्रेरणा बनाए रखें। मुझे पता है कि बोर्ड परीक्षा के दबाव में प्रेरित रहना आसान नहीं है, लेकिन खुद को रोज यह याद दिलाएं कि आपने यह सफर क्यों शुरू किया। अपने लक्ष्यों को अपने सामने रखें और अपनी सफलता की कल्पना करें। अपने आसपास सकारात्मकता बनाए रखें और नकारात्मक विचारों या लोगों को अपने ऊपर हावी न होने दें। आपने इस रास्ते पर अब तक इतना कुछ हासिल किया है और आप इससे भी ज्यादा पाने के काबिल हैं। नौ, तनाव को कम करने के तरीके। जब कभी तनाव महसूस हो तो एक छोटा ब्रेक लें, गहरी सांस लेने का अभ्यास करें, मेडिटेशन करें या थोड़ी देर बाहर टहल लें। कुछ मिनट का आराम आपके दिमाग को तरोताजा कर सकता है और आपकी उत्पादकता बढ़ा सकता है। दस, परीक्षा के दिन की तैयारी। आखिर में परीक्षा के दिन के लिए खुद को तैयार रखें। परीक्षा से पहले रात को अपने सभी जरूरी चीजें तैयार रखें और आखिरी वक्त की पढ़ाई से बचें, इससे तनाव बढ़ता है। इसके बजाय कुछ समय अपने नोट्स को रिवाइज करें और जल्दी सोने की कोशिश करें। सुबह शांत रहें, हल्का नाश्ता करें और आत्मविश्वास के साथ परीक्षा केंद्र पर जाएं। अपनी तैयारी पर भरोसा रखें और मानें कि आपने अपना सर्वश्रेष्ठ किया है। तो ये थे कुछ मुख्य टिप्स जो आपकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी को आसान और प्रेरणादायक बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये टिप्स आपके लिए फायदेमंद होंगे और आपकी तैयारी को आसान बनाएंगे। याद रखें, सफलता एक दिन में नहीं मिलती, यह निरंतर और समर्पित मेहनत का नतीजा होती है। इस यात्रा को जारी रखें और आप शानदार नतीजे देखेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो और यह आपके लिए सहायक साबित हुआ हो तो कृपया लाइक बटन दबाएं, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लर्न विद AKB चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि आपको और भी एग्जाम टिप्स, स्टडी हैक्स और मोटिवेशनल वीडियो मिलते रहें। मिलकर हम सब इन परीक्षाओं को पास करेंगे। आपको परीक्षा के लिए ढेरों शुभकामनाएं और अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे।